योध्या में राम लला की प्राण प्रतिष्ठा आज हो गई है 22 जनवरी 2024 की ये तारीक इतिहास में स्वर्णिम अक्षरों में लिखी जाएगी आज सभी भारतवासी श्री राम के भव्य राम मंदिन में विराजमान होने वाले इतिहासिक पल के साक्षी बने है हमारे संबाददाता प्रांजल प्रतीम दास इस वक्त राम नगरी में मौजूद है आईए जानते हैं इस वक्त राम नगरी में क्या हो रहा है जी प्रांजल क्या आप हमें सुन पा रहे हैं हुआ है हम जुड़ेंगे अब राम मंदिर की प्रान प्रतिष्टा सुस्वारू था वा समापन हुआ और प्रधान मंट्री नरेंडर मुझ्दीजी ने वह समापन प्रक्रिया में खुट प्रेजेंट रहा और पूरे अयुद्धा के महल के बारे में अगर हम बात करें यहां भी है तो आप लोग पिसले तीन सार दिन में अजिद्धा में रहा और जिस पल का इंतिजार था आज इस वो घड़ी वह पल आही गया है तो आप क्या आप लोग का उपलब्दी है उसके लिए उपलब्दी तो आज हमारे राम विराजमान हो गए है उसकी उसका तो क अजय को इस सब्सक्राइब करें बूंद साच रहा तो येनुवफ आपके लिए कि इसार है जीवन का परम सोभाग्य का विशे रहा है आज से पहले कितनी पीडिया गुजर गई भगवान स्री राम के इस मंदिर की दिव्य स्थापना के लिए लेगन भगवान ने आज बास दिव्य अवसर प्रदान किया है जो हमें आज भगवान स्री रागविंद्र सरकार की पताका को लहराया है बड़ा ही आनंद का विस्था है हमारे भाई सावें जैपुर राजिस्थान प्रांध धर्माचार है आपके यहीं से इस राम मंदिर के लिए दिव्य पत्थर का आगमन हुआ है जो राम मंदर में पत्थर लगा हुआ है लाल पत्थर वह पत्थर पू से बड़ा अनंद का विस्था निट्सोय के आं जो अगर हम बोले तो बोटी सुपक अपसर है और यहां पर विद्धा के सारी और हम जहां भी जाते हैं अभी राम नाम की घुन से धनी है और सब लुका सिंपे आस बहुत कुसे कि राम डाला की जो प्रान प्रतिस्था वो प्राण प्रटेस्टा हो गया है और अनिवाद